कंपनी का नाम है orient green power limited. इसके करंट स्टॉक का प्राइस इक्कीस रुपये साठ पैसे है। पिछले एक दिन में इस कंपनी ने minus three point thirty six percent का रिटर्न दिया है। पिछले एक हफ्ते में इस कंपनी ने minus five point thirty percent का रिटर्न दिया है। पिछले एक महीने में इस कंपनी ने minus twenty three point forty six percent का रिटर्न दिया है। पिछले एक साल में इस कंपनी ने one hundred fifty nine percent का रिटर्न दिया है। पिछले पाँच सालों में इस कंपनी ने four hundred ninety three percent का रिटर्न दिया है और अब तक इस कंपनी ने minus forty seven point fifty two percent का रिटर्न दिया है। अब चेक करते हैं इस कंपनी के स्कोर कार्ड को, तो परफॉर्मेंस एवरेज है, वैल्यूएशन हाई है और ग्रोथ के चांसेस लो है। कंपनी का मार्केट कैप 2126 करोड़ का है, पीई रेशियो 73% का है, आरओसीई 7.19% का है, आरओई 1.82% का है और कंपनी पर डेप्ट 845 करोड़ का है। 2015 में इस कंपनी का रेवेन्यू था 346 करोड़ का, जो कि 2023 में कम होकर हो गया है 315 करोड़ का। अगर इस कंपनी का ओवरऑल रेवेन्यू को देखें तो कंपनी का रेवेन्यू स्टेबल है। 2015 में इस कंपनी की नेट इनकम थी माइनस टू हंड्रेड थर्टी करोड़ की, जो कि 2023 में बढ़कर हो गई है 32.59 करोड़ की। अगर इस कंपनी की ओवरऑल नेट इनकम को देखें तो 2015 से 2019 और 2021 में इस कंपनी को लॉस हुआ है। 2020, 22 और 23 में इस कंपनी को प्रॉफिट हुआ है। 2015 में इस कंपनी की सेल थी 340 करोड़ की, जो कि 2023 में कम होकर हो गई है 258 करोड़ की। कंपनी के प्रमोटर्स के पास कंपनी का 29.42% शेयर है। म्यूचुअल फंड में इस कंपनी का एक भी शेयर नहीं है। डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन में इस कंपनी का 2.73% शेयर है। फॉरेन इंस्टीट्यूशन में इस कंपनी का 1.29% शेयर है और रिटेल इन्वेस्टर्स के पास कंपनी का 66.56% शेयर है। तो ये था कंपनी का बेसिक एनालिसिस। अब कंपनी में इन्वेस्ट करना है या नहीं, ये डिसीजन आपका है। और अगर आपने अब तक अपना DEMAT ACCOUNT ओपन नहीं किया तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा, वहां से आप अपना DEMAT ACCOUNT ओपन कर सकते हैं। और अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और ऐसी वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।